हलो आपका स्वागत है मेरे चैनल हेर सॉलूशन पे आज एक नई वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं बताने वाला हूँ थर्ड नंबर आज वीडियो है अमारा डे थ्री है हेर स्टाइलिंग के उपर ही है आज की बात करेंगे जो हम टूल्स यूज करते हैं टूल्स में क्या-क्या यूज करते हैं सबसे पहले हम बताएंगे ड्रायर के बारे में ओके तो रेडी हैं सब लोग शुरू करें आज की क्लास तो हेर ड्रायर जो है Hairdryer काफी सारे brand में आता है मेरे especially जब मैं buy करता हूँ मुझे 3-4 brand पसंद है तो मैं सारे अपने पास रखता हूँ सबसे पहले मेरा favorite है Tyson सब लोगों ने सुना हो गए, right? Then दूसरे number पे आता है मेरा favorite Babyliss and third number पे आता है अगर आपको इंडिया में खरीदना है Babyliss भी है, Dyson भी है और third number पे है, Iconic ये brand बहुत अच्छा है dryer के तीनों आपको इभी खरी सकते हो सबका अलग-अलग range है Babyliss का शुरू हो जाता है 1800 watt से लेके to 2400 watts तक Iconic का भी सेम है 2200 watts to 2400 watts तक अभी इसका meaning क्या है watts का भी बताता हूँ और Dyson जो है, Dyson एक special case है, मेरा क्यों फेवरेट है क्योंकि Dyson के अंदर आपको बहुत सारी extension मिलती है जो कि इन दोनों dryers में नहीं मिलती है यह लग लग कंट्री के हिसाब से ही होता है, watts मतलब उसकी power, okay मेरी W थोड़ी से अजीव है यह होता है start 1600 watts से, okay इसकी power भी अच्छी है और काम भी अच्छा करता है अब मैं बात करूँ extension में तो सबसे ज़्यादा extension मिलती है आपको इसके अंदर, Dyson के अंदर तीनों का version अलग अलग आते हैं तो आपको जिनके साथ pro लगा हो वो लेना है pro का मतलब है professional professional hair dryer ही हमें खरीदना है किसी भी brand का लो, अभी मेरे पास आपको दिखाओं, यह है babyless का एकदम compact है, छोटा सा है इसको मैं use करता हूँ यहाँ पे babyless pro लिखा हुआ है, right तो यह आप इसलिए खरीदें यहाँ पे जब भी आप dryer लेते हो तो इसके साथ इस तरीके का एक plug आता है, जिसमें test and reset का option रहता है अब इसका क्या meaning है, जब अप America, Canada यह दूसरी किसी country में use करते हूँ रहा है तो ऐसे plug लगे रहते हैं आगे, ताकि अगर ज़्यादा vault आए, तो आप set कर सकते हो या वो trip हो जाएगा, वो चलेगा नहीं, बंद हो जाएगा तब या short circuit होता है, तो भी यह trip हो जाएगा, चलेगा नहीं, बंद हो जाएगा अपने आप से start होता है, यह है babyless pro, मेरा favorite है, आप खरीदें जरूर, एक और brand है मेरे पास, वो बताता हूँ यह वाला, उससे पहले, आपको Dyson का, अगर आपको किसी को भी खरीदना है, तो यहाँ पर मैं picture upload कर दूँगा, आप देख सकते हैं, यह Dyson का dryer है, इसमें क्या क्या extension है, वो भी आपको picture में दिखाई दे रही है, अब आराम से खरी सकते हैं, थोड़ा महेंगा जरूर है, बट इन्वेस्टमेंट करें, और future में बहुत मदा आने वाला है, मेरे trust पर अगर आप खरीदोगे, तो मैं Dyson recommend करूँगा, अजारो brand आते हैं, पता है, हर एक brand में अलग-अलग dryer ह है, क्या उसका meaning है, तो आप एक-एक चीज पढ़के, देखके खरीदें, बेबीलिस का मैंने दिखा दिया, इसमें बहुत सारे अलग-अलग variant है, अलग-अलग models हैं, जैसे मैंने बोला, मेरे वाला जो है, वो 1875 watts है, और फिर Iconic की भी मैं यहां पे जो pictures हैं, वो आपको upload कर के दिखा दूँगा, Iconic में कितने अलग-अलग dryers आते हैं, उनका range अलग है, 2000 से start होके 5000 तक अलग-अलग dryers की range है, जैसा आपको पसंद है, वो खरी सकते हैं, और उसके इलावा, मैं आपको बता दूँ कौन-कौन से brand है, जो मुझे पसंद है, यहां पे, GHD, यह भी एक ब brand है, hair dryer का, फिर है, जो मैं इसकी बात करना था, यह भी मैं यूज करता हूँ, यह है, रमिंग्टन, रमिंग्टन एक बहुत बढ़िया brand है, इंडिया में भी है और अमेरिका में भी चलता है, तो मैं यह अमेरिका में यूज करता हूँ, इसके नाम भी लिख देता हूँ, मैं बोलूँगा यह dryer तो आप खरीदो ही खरीदो, अभी dryer काम क्या करता है, dryer क्यों खरीदो भई, तुम तो बोल रहे हो खरीदो, राइट, तो dryer क्या काम करता है, सबसे पहले, बालो को जब भी dry करना है, हमारा dryer use में आएगा, बालो को state करना है, dryer use में आएगा, बालो को curl कर तो ये ड्रायर यूज में आएगा, तो ये ऐसी काफी सरी चीज़े हैं, जिसमें हमें ड्रायर यूज में आता है, अगर आपको हाइलाइटिंग में फॉयल को हीट देना है, तो ड्रायर यूज में आएगा, देख रहे हो आप, बालो को 50% ब्लो ड्राय करना है, तो ड्रायर, आउट कर्स, इन कर्स, स्टेट ब्लोड रहे, एनिफिंग, ये ड्रायर बहुत ज़रूरी है तो इसलिए सोस समझ के खरीदे, जब भी ड्रायर लें, मैं तो यही रेक्मेंट करता हूँ अच्छे ब्रैंड का ड्रायर लेंगे, तब ही उसका फायदा है और आपका भी और मेरा भी, मेरा इन दे सेंस, कि आप अच्छा खरीदो, अच्छा काम करो और मेरा नाम अगर ओशिन करो जो लोग भी अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं, मैं सबसे पहले बोलूगा कि आप अभी अगर नए हो मेरे चैनल पर, तो चैनल को सबस्क्राइब कर दो, अभी क्या भी वीडियो के नीचे एक रेड आइकन है, उसको दबा दीजे दूसरा, इस वीडियो को लाइक कर दो, अगर आपको मेरी इंफोर्मेशन अच्छी लगी, जो मैंने बताई आप लोगों को और कुछ मेरे सोशल मीडिया हैं, जो यहाँ पर चलते रहते हैं, तो उसमें मेरा इंस्टाग्राम है, फेस्बुक है, आप जाके जरूर फोलो करो, इंस्टाग्राम की यहाँ पर पिक्चर अपलोड कर देता हूँ, आप जाके फोलो करोगे, बहुत सारी अलग-लग टिप्स आपको देखने को मिलेंगी, trust me, you're gonna love it, इंस्टाग्राम जरूर फोलो करो, फेस्बुक जरूर फोलो करो, और बहुत सारी अलग-लग कोर्से जा रहे हैं हमारे, जो की नए कोर्स हैं, जैसे की हेर एक्स्टेंशन के बारे में मैं सिखाने वाला हूँ, अब उसमें कौन-कौन सी हेर एक्स्टेंशन सिखा रहा हूँ, एक तो मैं सिखा रहा हूँ, माइक्रो, लिंक, लिंक इन करके एक हेर एक्स्टेंशन आती है वो सिखाने वाला हूँ, फिर केरा इन करके हेर एक्स्टेंशन आती है वो सिखाने वाला हूँ, टैप इन हेर एक्स्टेंशन सिखाने वाला हूँ, स्वे इन हेर एक्स्टेंशन सिखाने वाला हूँ, क्लिप इ कोर्स में participate कीजिए और pay करके आप ये course दिख सकते हो ये upcoming course है नया course हा रहा है आप लोग join करिए और अपनी जादा से जादा अपनी knowledge को बढ़ाएं और ये एक extra work है जो आप अपने सलोन में करके extra money बना सकते हो और सबसे सस्ता है और जादा पैसा मिलता है इसमें येस अब मेरे बोलने पर मज जाएं बड़ आप देखें जाके buy करेंगे समान आपको समझ में आ जाएगा एक एक खेर extension colorful है without color लेनी है natural color लेने है बालों की length लंबी दिखानी है बालों को highlights दिख बरूर जॉइन करिएगा ओके चलिए आज का वीडियो जो है वह यहां तक रखेंगे next वीडियो जल्दी upload करूंगा मैं हमारा next tools के उपर आएगा आज था head drive के बारे में next मैं idling के उपर वीडियो लेके आने वाला हूं जो कि हमारा day 4th होगा ओके तो ready रहिएगा enjoy like share comment कर ना मत बूलिएगा और हमारे Instagram को जरूर follow करें और upcoming videos को like करते रहें और हमारे paid course को join करते रहें thank you मत बूलिएगा करते बंकुता तुमका जब Martु constant को